हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं chole, वो भी जीरे वाले चावल के साथ। तो जल्दी से देख लेते हैं। यहाँ हमने chole लिए हैं जिनको हमने रात भर भिगो के रखा था और अब इनको उबालने के लिए हम एक पोटली बनाने जा रहे हैं। पोटली बनाने के लिए मैं यहाँ बड़ी इलायची और दो चम्मच चाय पत्ती का यूज़ कर रही हूँ। तो हमारी पोटली बनके बिल्कुल तैयार है। अब हमने प्रेशर कुकर में अपने छोलों को डाल देना है और उसका ट्रिपल, मतलब जितने chole हैं उससे डबल और ट्रिपल हमने पानी यूज़ करना है और अपनी पोटली को भी इसी में डाल देना है। आधा छोटी चम्मच हम नमक डालेंगे। पाँच से छः सीटी के बाद हमारे chole कुछ इस तरह से पक के तैयार हो जाएँगे। पोटली को हमें यहाँ से निकाल देना है। तो एक कढ़ाई में अब हमने तेल ले लेना है और तेल लेने के बाद हम इसमें डालेंगे हरी इलायची, लौंग और एक दालचीनी का छोटा टुकड़ा और आधा छोटी चम्मच हम इसमें डालने वाले हैं जीरा। इन सबको साथ में पकाने के बाद अब हम इसमें डालेंगे दो मीडियम साइज़ के प्याज, जो कि मैं काट के यूज़ कर रही थी। आप चाहें तो मिक्सी में पीस के भी इसको यूज़ कर सकते हैं। प्याज पकाने के लिए यहाँ पे मैं डाल रही हूँ इनमें थोड़ा सा नमक और हमारी प्याज इससे अच्छे से पक जाएगी। अब हम इस स्टेज पे हम इसमें ऐड करेंगे अपना जिंजर गार्लिक का पेस्ट। तो हम यहाँ पे एक चम्मच जिंजर गार्लिक का पेस्ट ऐड कर रहे हैं। तो देखिए अब हमारी प्याज पक चुकी है। अब हम इसमें मसाले डाल देंगे। हमने डाला है आधा छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटी चम्मच लाल मिर्ची पाउडर और आधा ही छोटी चम्मच मैंने डाला है हल्दी पाउडर। मसाले को अच्छे से पकाने के बाद अब हमने इसमें ऐड कर देना है अपना टमाटर, जो हमने पीस के रखे हुए थे। यहाँ मैं दो मीडियम साइज़ के टमाटरों का यूज़ कर रही हूँ। हम इसको कवर कर देंगे दो मिनट के लिए और हमारा मसाला जो है पक के थोड़ा सा तेल छोड़ देगा। अब हम इसमें ऐड करने वाले हैं आधा छोटी चम्मच ब्लैक पेपर और आधा छोटी चम्मच मैं डाल रही हूँ यहाँ पे जीरे का पाउडर और ये कस्तूरी मेथी। आप चाहें तो कस्तूरी मेथी को भून के भी डाल सकते हैं, पर मैंने इसको डायरेक्टली हाथों से मसल के ही डाल दिया था और इसका फ्लेवर छोलों में बहुत अच्छा आता है। और अब हम इसमें डालेंगे यहाँ पे थोड़ा सा आधा छोटी चम्मच गरम मसाला। इनको अच्छे से पकाने के बाद हम इनको दो मिनट के लिए कवर करके रख देंगे। और देखिए हमारा मसाला ने तेल छोड़ दिया है, हमारा मसाला अच्छे से पक चुका है। अब हम इसमें डालने वाले हैं अपने उबले हुए छोलों को। छोलों को डालते वक्त मैंने जो चाय पत्ती का पानी बनाया था chole उबालते वक्त, वो भी हमने इसमें ऐड कर दिया है। अब इसमें डालेंगे आधा छोटी चम्मच नमक और इसको हम ढक के पका लेंगे। हमारे जो chole हैं वो उन्होंने तेल बाहर आ गया है चारों तरफ से और हमारे chole बनके बिल्कुल तैयार हैं। आप चाहें अगर और पतले आपको chole करने हो तो आप इस स्टेज पे इनमें पानी ऐड कर सकते हैं। तो जल्दी से छोलों को तड़का देख लेते हैं।
तो एक कढ़ाई में हमने तेल लिया है, यहाँ मैं दो चम्मच तेल का यूज़ कर रही हूँ, देसी घी का। और हमने लिया है हरी मिर्च और अदरक जिनको हमने लंबा लंबा काटा था। इसमें डालना है हमने अजवाइन, हींग और लाल मिर्च पाउडर। आप ध्यान रखिएगा कि अजवाइन का और हींग का प्रयोग आप थोड़ा इसमें कम करेंगे। और ये हमारा तड़का हमने छोलों पे डाल दिया है, जो कि बहुत सुंदर लग रहा है लगने के बाद तड़का छोलों में। और ये खाने में भी बहुत टेस्टी बने थे, तो आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। तो अब हम बना लेते हैं अपने jeera rice. तो jeera rice बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक कप चावल को अच्छे से धो लिया था और पाँच से दस मिनट के लिए भिगो के रखा था। तो कुकर में हमने लेने हैं रिफाइंड ऑयल। जैसे ही हमारा रिफाइंड ऑयल गर्म हो जाएगा, हम इसमें डाल देंगे एक तेज़पत्ता। और एक तेज़पत्ता डालने के बाद हम इसमें डालेंगे एक बड़ी चम्मच जीरा। क्योंकि हम jeera rice बना रहे हैं तो जीरा हम थोड़ा ज़्यादा यूज़ करेंगे। तो अब हम इसमें डाल देंगे अपने चावलों को। और हमने एक कप चावल लिए थे, इसलिए हम यहाँ पे दो कप पानी का यूज़ करेंगे। हम कुकर में बना रहे हैं, आप चाहें तो किसी खुले बर्तन में भी अपने jeera rice बना सकते हैं। और हमने डाला एक चम्मच नमक और एक सीटी के बाद हमारे चावल कुछ इस तरह से बनके तैयार हैं। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिएगा।